आप सभी को प्रभु यीशु मसीह के नाम से जय मसीह की। आज मैं आप लोगों को कुछ वचन बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही आशीषित और अनुग्रहित होने वाले हैं। वैसे तो पूरी की पूरी बाइबल ही आशीषित और अनुग्रह वाले वचन से भरी हुई है, लेकिन उनमें से कुछ चंद वचनों को लेकर आज मैं आप लोग के बीच में रखने वाला हूँ, जो कि ऐसे वचन है जिसको आप रोज़ पढ़ोगे तो आपका जीवन एक सफलतापूर्वक जीवन हो जाएगा। तो आइए उन वचनों की ओर हम बढ़ते हैं। पहला वचन इस प्रकार है, नीति वचन 16 अध्याय का 3 वचन। अपने कामों को यहोवा पर डाल दे, इससे तेरी कल्पनाएं सिद्ध होगी। तो इस वचन में हम देख सकते हैं आपका जो भी काम है उसे परमेश्वर के हाथ में सौंप दीजिए, परमेश्वर आपके काम को सफल कर देगा। तो आइए दूसरे वचन की ओर बढ़ते हैं। तो इस प्रकार है, पहला राजा 2 अध्याय उसका तीसरा वचन। और जो कुछ तेरे परमेश्वर यहोवा ने तुझे सौंपा है उसकी रक्षा करके उसके मार्गों पर चला करना, और जैसे मूसा की व्यवस्था में लिखा है वैसे ही उसकी विधियों तथा आज्ञाओं और नियमों और चितौनियों का पालन करते रहना, जिससे जो कुछ तू करे और जहाँ कहीं तू जाए उसमें तू सफल होएगा। इस वचन में हम देखते इस प्रकार कहा गया है, जब हम परमेश्वर के मार्गों पर चलते हैं, परमेश्वर के वचन के अनुसार चलते हैं, तो हमारा हर एक कार्य सफल हो जाएगा। तो आइए हम इसी के साथ तीसरे वचन की ओर बढ़ते हैं, जो कि लूका 16 अध्याय का 10 से लेकर 11 तक हम पढ़ सकते हैं। जो थोड़े से थोड़े में सच्चा है वह बहुत में भी सच्चा है, और जो थोड़े से थोड़े में अधर्मी है वह बहुत में भी अधर्मी है। इसलिए जब तुम अधर्म के धन में सच्चे न ठहरे तो सच्चा धन तुम्हें कौन सौंपेगा। इस वचन के आधार पर हम देख सकते हैं आपका काम चाहे बड़ा हो या छोटा हो, ये मायने नहीं रखता, पर आपका काम सच्चा हो, परमेश्वर यही चाहता है, जिससे कि आपका काम सफल हो जाएगा। तो आइए हम चौथे वचन की ओर बढ़ते हैं। वो लिखा हुआ है यशायाह की पुस्तक उसका 41 का 10 वचन में, मत डर क्योंकि मैं तेरे संग हूँ, इधर उधर मत ताक क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर हूँ, मैं तुझे दृढ़ करूँगा और तेरी सहायता करूँगा, अपने धर्ममय दाहिने हाथ से मैं तुझे संभाले रहूँगा। तो इस वचन के आधार पर हम देख सकते हैं हमारा जो विश्वास होना चाहिए और किसी पर नहीं, सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर पर होना चाहिए। अपने विश्वास में हमको कभी डगमगाना नहीं है जिससे कि हमारे काम रुक जाए। अगर हमारा पूरा विश्वास प्रभु पर रहता है तो परमेश्वर हमारे हर एक कामों को सफल करता है। पांचवा वचन इस प्रकार है, यिर्मयाह की पुस्तक 17 का 7 वचन। धन्य है वह पुरुष जो यहोवा पर भरोसा रखता है, जिसने परमेश्वर को अपना आधार माना हो। इस वचन के आधार पर हम देख सकते हैं हमारे जीवन का जो आधार होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर होना चाहिए। हमारा पूरा भरोसा और विश्वास परमेश्वर पर होना चाहिए, जिससे कि हमारा हर एक काम सफल हो जाएगा। तो आइए इसी के साथ छठवें वचन की ओर बढ़ते हैं, जो कि व्यवस्था विवरण 8 का 18 में हम पढ़ सकते हैं।
परंतु तू अपने परमेश्वर यहोवा के स्मरण रखना, क्योंकि वही है जो तुझे सम्मति प्राप्त करने की सामर्थ्य इसलिए देता है कि जो वाचा उसने तेरे पूर्वजों से शपथ खाकर बांधी थी उसको पूरा करे, जैसा आज प्रकट है। हमारे हर कामों में हम सिर्फ परमेश्वर को स्मरण करें, इससे हमारा हर एक काम सफल हो जाएगा। तो आइए इसी के साथ और एक वचन को हम पढ़ेंगे जो 7वां वचन है, भजन संहिता 37 का 4 वचन। यहोवा को अपने सुख का मूल जान और वह तेरे मनोरथों को पूरा करेगा। इस वचन के आधार पर हम देख सकते हैं हमारे हर काम का जो भी मूल है, स्रोत है, जो भी आशीष है, हमें यही समझना है कि वो परमेश्वर की ओर से हुआ है। उससे आपके हर एक कामों में और भी आशीष बढ़ जाएगी। इसी के साथ नंबर 8 पर जो वचन है, नीति वचन 3 अध्याय का 1 से लेकर 4 वचन तक। हे मेरे पुत्र, मेरी शिक्षा को न भूलना, अपने हृदय में मेरी आज्ञाओं को रखे रहना, क्योंकि ऐसा करने से तेरी आयु बढ़ेगी और तू अधिक कुशल से रहेगा। कृपा और सच्चाई तुझसे अलग न होने पाए, वरन उनको अपने गले का हार बनाना और अपने हृदय रूपी पट्टियों पर लिखना, तो तू परमेश्वर और मनुष्य दोनों का अनुग्रह पाएगा, तू अति बुद्धिमान होगा। तो यदि आप किसी को हर बातों में आशीषित और अनुग्रहित और परमेश्वर का एक सही व्यक्ति होकर चलना है तो आपको इन वचनों को पूरा करना पड़ेगा। तो परमेश्वर के साथ ही आप बढ़े। आइए हम लोग एक आखिरी वचन की ओर चलते हैं, 9वां वचन, फिलिप्पियों 4 का 17 वचन, जो कि शायद आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। यह नहीं कि मैं दान चाहता हूँ, परंतु मैं ऐसा फल चाहता हूँ जो तुम्हारे लाभ के लिए बढ़ता जाए। इस वचन के द्वारा हम देख सकते हैं कि परमेश्वर भी हमेशा हमारे आशीष के बारे में सोचता है। तो इसलिए मेरे प्रिय भाई और बहनों, इन वचनों को आप ज़रूर पढ़ें। मैंने आपको 9 वचनों को बताया है और 10वां वचन कौन सा होना चाहिए वो आप मुझे कमेंट करके बताइए, ताकि वो वचन मैं अगले वीडियो में डाल सकूँगा। तो प्रभु आप सबको इन वचनों के द्वारा, इस वीडियो के द्वारा आशीष करे। मैं आपसे चाहता हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए। Praise the Lord.